पुडिंग बच्चों और बड़ों सबको बहुत पसंद आती है और तरह तरह से बनाई जाती है। Hello friends, मैं हूँ निरुपमा और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे Coffee pudding, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और बनाना उसे बहुत ही आसान, जो बच्चों और बड़ों सबको बहुत ही पसंद आए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। Coffee pudding बनाने के लिए सबसे पहले हम दो चम्मच Coffee लेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। मिलाकर इसे हम अलग रखेंगे। अब एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे डेढ़ कप दूध। दूध डाल के दूध को गर्म करेंगे। दूध हल्का सा गर्म होगा, फिर इसमें डालेंगे हम आधा कप चीनी। आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। स्पून से इसे मिला लेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे। और अब दूध को हम गर्म होने देंगे। दूध अच्छे से गर्म होगा, फिर इसमें हम डाल देंगे Coffee. Coffee डाल के मिला लेंगे। आप इसमें कोको पाउडर भी डाल सकते हैं, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। गैस के फ्लेम को लो करेंगे और इसे बॉईल होने देंगे। अब इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरह से पकने देंगे। अब एक बाउल लेंगे, उसमें डालेंगे वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद इसमें हम पानी डाल देंगे। तो जितना हमने कॉर्नफ्लोर लिया है उतना ही इसमें पानी मिलाएँगे और इसे हम मिक्स करेंगे। स्पून से अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे, इसमें लम्स नहीं पड़े। कॉर्नफ्लोर अच्छे से मिक्स हो जाएगा, फिर हम इसे दूध में डाल देंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखें और लो गैस पर ही इसको हम बनाएँगे। कॉर्नफ्लोर डालने से जल्दी गाढ़ा होने लगेगा तो गैस का फ्लेम लो ही रखें। इस विस्कर से इसको चलाते जाएँगे। धीरे धीरे ये गाढ़ा होने लगेगा। ये देखिए, क्योंकि हम पुडिंग बना रहे हैं तो पुडिंग बनाने के लिए इसका घोल जो है बिल्कुल गाढ़ा होना चाहिए। ये देखिए, अब ये गाढ़ा हो गया है, बस इतना ही रखेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसे एक बाउल में डालेंगे। आप पुडिंग बनाने के लिए किसी भी आकार का बाउल ले सकते हैं या प्लेट भी ले सकते हैं। तो मैंने इसे एक बाउल में डाल दिया। अब इसे हम ठंडा करेंगे। ठंडा करने के लिए आप ऐसे भी रख सकते हैं या आप फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए रख देंगे। तो इसे मैंने फ्रिज में रखा था, दो घंटे हो चुके हैं और ये मैंने निकाल के दिखाया आपको। ये देखिए, अच्छी तरह से ये बिल्कुल सेट हो गया है और ये अपने आप ही देख के अलग होने लगा है। तो अब हम इसको निकालेंगे एक प्लेट में। ये अच्छे से सेट हो गया है तो बहुत जल्दी ये अपने आप निकल जाएगा। ये देखिए कितना बढ़िया पुडिंग बनके तैयार हुआ है। अब हम इसे सजाएंगे। तो इसके लिए मैं डाल रही हूँ Coffee powder इस तरह से। आप अपनी पसंद से चोको चिप्स या चॉकलेट जैसे बच्चों को पसंद होता है वो भी इस पर लगा सकते हैं। तो हमारा Coffee pudding बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। बहुत ही डिलीशियस लगता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। जब भी घर में मन करे मीठा खाने का तो आप इसे झटपट से बना सकते हैं और बच्चों के लिए तो ये बहुत ही फेवरेट है। आप इसे मेहमानों के सामने सर्व करेंगे, उन्हें खिलाएंगे तो उन्हें भी बहुत पसंद आएगा और सब आपकी तारीफ़ करेंगे। तो झटपट से बनने वाले Coffee pudding आप ज़रूर बनाएं और वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।